Hello students, in this video we discuss about simple machines chapter number 10 class 5th. Okay, तो हम लोग देखते हैं बेटा simple machines. Simple machines are man made tools which makes our work easier and faster. जो सिंपल मशीन होता है वो मैन मेड टूल्स होता है जो क्या करता है बेटा हम लोग की वर्क को इजी और फास्टर बनाता है। When we talk about machines, जब हम लोग क्या करते हैं टॉक करते हैं मशीन्स के बारे में, we thinks of washing machine, sewing machines, car, refrigerator, air condition, etc. But you will be surprised to know that a pair of scissors, a bottle opener, levers or an oil tongue are also machines. ठीक है, जब आप टॉक करते हो मशीन के बारे में तो आप सोचते होंगे क्या कि washing machine, sewing machine, car, refrigerator, air air conditioner, but air conditioner नहीं मशीन होते हैं। But you will be surprise, but आप सरप्राइज होगे कब, जब जानोगे कि जो एक पेयर ऑफ सीजर्स होता है, ठीक है, ये भी क्या होता है बेटा, एक मशीन होता है। बॉटल ओपनर हो गया, लीवर हो गया, ऑयल टंग हो गया, क्या होता है बेटा, टंग और ऑल्सो मशीन्स। तो ये क्या होते हैं, ये भी मशीन्स होते हैं। They are simple machine, क्या होते हैं, ये सिंपल मशीन होते हैं। Complex machines like a washing machine और अ सेविंग मशीन्स, ठीक है। कॉम्प्लेक्स मशीन्स के बारे में बात करोगे तो वॉशिंग मशीन, सेविंग मशीन क्या हो जाते हैं बेटा, कॉम्प्लेक्स मशीन होते हैं। It are a combined of several machines, several simple machine. ये क्या होते हैं, कम, इन कंबाइंड होते हैं, ठीक है, एक कॉम्बिनेशन होता है सेवरल सिंपल मशीन्स का। Simple machines help us to do work easy by applying a small force. जो सिंपल मशीन होती है वो क्या करती है बेटा, हेल्प करती हैं ये टू वर्क इजी, किसी भी वर्क को इजी करने में अप्लाइंग स्मॉल फोर्स। जब इस पर बहुत स्मॉल फोर्स भी अप्लाई करोगे तो ये वर्क करेंगे। Force either change the direction of force और shift the force to a convenient place, ठीक है। जो फोर्स क्या करता है बेटा, ये क्या करता है, चेंज कर देता है डायरेक्शन ऑफ फोर्स को, ठीक है। जो फोर्स का डायरेक्शन होता है उसको चेंज कर देता है और शिफ्ट द फोर्स, और फोर्स जो फोर्स होता है उसको शिफ्ट कर देता है कहाँ बेटा, कन्वेंट प्लेस पे। There are six kind of simple machine, ठीक है। तो कितने टाइप्स के सिंपल मशीन हो गए बेटा, सिक्स टाइप के। फर्स्ट क्या हो गया, lever inclined panel, wheel and axles, pulley, screw and wedge. Okay, तो नेक्स्ट हम लोग मूव देख लेते हैं बेटा, ठीक है। यहाँ क्या दिया, पैलेस दिया, क्रोबार दिया, क्ले हैमर दिया, और कॉम्प्लेक्स मशीन में क्या दिया है बेटा, एक किरान का, ठीक है, जिसे जैसे भी का नाम दिया है यहाँ पे। ओके, तो हम लोग फर्स्ट ऑफ ऑल देखेंगे क्या बेटा, लीवर। ओके, तो लीवर में देखते हैं, a huge Boulder can not be moved with our hand, ठीक है। एक बड़ा सा जो बोल्डर होगा वो क्या हो गया बेटा, आप उसको मूव कर सकते हो अपने हैंड से? नो। तो क्या करोगे, ऑन द अदर हैंड, ठीक है, on the other hand we can move the boulder with the rod easily, ठीक है। ऑन द अदर हैंड, ठीक है, दूसरे वर्ड में क्या बोलेंगे, we can move the boulder with a rod easily. आप एक रॉड की सहायता से बोल्डर को इजिली मूव कर सकते हो। डू यू नो हाउ, क्या आप जानते हो कैसे? We push one end of the rod under the boulder, ठीक है। आप क्या करोगे, वी पुश वन एंड, ठीक है, आप क्या करोगे, पुश करोगे रॉड के एक एंड को under the boulder. A small stone is kept as a support for the rod very close to the boulder under the rod. आप क्या करोगे, स्मॉल स्टोन इज केप्ट, एक छोटे से पत्थर को रख दोगे, ठीक बेटा, सपोर्ट करने के लिए for the rod very close, ठीक है, रॉड के बहुत क्लोज, ठीक है, कहाँ पे, अंडर द बोल्डर, रॉड के पास में। When we apply a downward force on the other end of the rod, ठीक है, क्या करोगे, जब आप अप्लाई करोगे नीचे की तरफ, ठीक है, अंडरवर्ड फोर्स लगाओगे, ठीक है, डाउन, सॉरी, जब डाउनवर्ड फोर्स लगाओगे, नीचे की तरफ फोर्स लगाओ, तो क्या करेगा, रॉड के दूसरे साइड से the boulder is lifted upward, तो क्या होगा बेटा, जो बोल्डर हो जाएगा वो अपवर्ड उठ जाएगा। Hence the rod is kind of lever, ठीक है, तो क्या हो जाएगा बेटा, हेंस द जो रॉड हो जाएगा वो क्या हो जाएगा, काइंड ऑफ लेवर, लेवर हो जाएगा। A lever has three important point, जो लेवर होता है उसके थ्री इंपॉर्टेंट पॉइंट्स होते हैं। द वेट, ठीक है, जिसको बोल्डर का नाम दिया, हैज अ लोड, ठीक है, जो वेट हो गया उसको load. The point of support of the point at which the lever turn is called fulcrum and the force apply on the lever on the call effort, ठीक है। जो लेवर हो गए उसके थ्री पार्ट हो गए, कौन कौन से बेटा, ये जान लो, लोड हो गया, ठीक है, फलक्रम हो गया और इफोर्ट हो गया, ठीक है। क्लासेस ऑफ लेवर्स, ठीक है, लेवर्स की क्लास के बारे में बात करते हैं हम। Levers are the three kind depending upon the position of the fulcrum, load and effort, okay. जो लेवर्स होता है वो तीन प्रकार के होते हैं, वो किसके डिपेंडिंग पे बेटा डिपेंड करता है कि जो उसका पोजीशन है फलक्रम, लोड और इफोर्ट का, वो किस किस प्लेस पे है, ठीक है। These are first class lever, second class lever and third class lever, ठीक है। वो कौन कौन से लेवल होते हैं, फर्स्ट क्लास, सेकंड क्लास और थर्ड क्लास, ओके। तो हम लोग फर्स्ट क्लास को देखते हैं बेटा, first class lever. In this class of lever, ठीक है, इस क्लास ऑफ लेवर में क्या होता है, जो यानी फर्स्ट क्लास लेवर में क्या होता है, the fulcrum is in the middle of the load and effort. जो फलक्रम होता है ये बीच में होगा लोड और इफोर्ट के, ठीक है। For example scissor, clawhammer, pliers, crowbar, seesaw, a broom, ठीक है। ये क्या होता, एंड ए नेल कटर, ये सब एग्जाम्पल किसके बेटा, फर्स्ट क्लास लेवर के, ठीक है।
अब सेकेंड क्लास लेवर देखते हैं हम लोग। In this class of levers, ठीक है, इन लेवर के इस क्लास में load is the middle of the, ठीक है, जो लोड है वो कहाँ पे होगा, मिडिल पे होगा। एफर्ट एंड फलक्रम क्या होगा बेटा, साइड में होगा, ठीक है। बॉटल ओपनर क्या हो गया, बॉटल ओपनर हो गया, will, will ब्रावर हो गया, नेट क्रैकर हो गया, and some examples of second class lever, ठीक है। ये क्या हो गया, सेकंड क्लास लेवर के सब एग्जाम्पल्स हो गए, ठीक है। नेक्स्ट मूव करते हैं बेटा third class levers. In this class of levers, in third class lever में the effort is the middle, ठीक है, जो एफर्ट हो क्या होगा, middle of the fulcrum and the load. जो एफर्ट होगा कहाँ पे होगा बेटा, मिडिल में होगा फलक्रम और लोड के। A fishing rod, ice tongue, tweezers and a stapler are some example of third class levers, ठीक है। क्या हो गया, फिशिंग रॉड हो गया, आइस टंग हो गया, ट्वीजर्स हो गया, क्या होता है थर्ड क्लास लेवर के एग्जांपल हो गया। ह्यूमन आर्म में also work in the third class lever, जो ह्यूमन आर्म होता है वो भी वर्क करता है कैसे, थर्ड क्लास ऑफ लेवर जैसा, ठीक है। द इंक्लिनेट प्लेन, ठीक है, इंक्लिनेट प्लेन के बारे में देखते हैं। An inclined plane is simply a slope over which a load can be pushed up, ठीक है। जो इंक्लिनेट प्लेन होता है वो कैसा होता है बेटा, सिंपली अ स्लोप होता है, एक स्लोप होता है over which load can be push, जिसके ऊपर से क्या होता है, लोड को पुशअप किया जाता है, ठीक है। An inclined plane is flat surface in which one end is on a higher level than the other, ठीक है। जो इंक्लिनेट प्लेन, प्लेन होता है वो क्या होता है बेटा, फ्लैट सरफेस होता है, जो which one and, और जिसके एक एंड होता है क्या बेटा, हायर लेवल होता है कंपैरिजन में दूसरे के। You feel much easier to push और roll down any object on in inclined plane rather than lift it, ठीक है। आप क्या करोगे, you feel much easier, ठीक है, आप फील करोगे बहुत ज़्यादा आराम कब, जब आप पुश करोगे और रोल डाउन करोगे, ठीक है, कोई भी चीज़ को पुश करोगे या रोल डाउन नीचे लाओगे, any object in the inclined plane rather than lift it, ठीक है, उसको उठाने से ज़्यादा आप क्या इजी समझोगे, उसको रोल करके पुश करके ऊपर चढ़ा दो और रोल डाउन करके नीचे करा दो। When workers have to load और unload any tractor और truck, they use a plank of wood as a inclined plane, ठीक है। जब कोई वर्कर, ठीक है, उसको लोड ऑन लोड करता है किसको, ट्रैक्टर और ट्रक को, तो क्या करता है बेटा, एक प्लैंक ऑफ वुड को, ठीक है, एक लकड़ी की पटरी का यूज करता है एज ए इंक्लिनेट प्लेन, ठीक है, उसको इंक्लिनेट प्लेन के, के जैसा। You might have seen ramps next to Staircase in hospital and some other buildings, ठीक है। You might have seen, आपने देखा होगा क्या कि जो ramps next to stairs care होता है, ठीक है बेटा। जैसे हॉस्पिटल आप देख ले, देखते हो क्या कि स्टेयर केस होता है जिसपे से आता है ना, जिसपे से कोई आता है उस पर पेशेंट को लेटा करके उसको ले जाते हैं, ठीक है, उसको किसी और कोई बड़े बड़े बिल्डिंग्स होती हैं तो वहाँ पे भी। Here ramp work as an inclined plane and help is pushing of wheelchairs easily, ठीक है। जो यहाँ पे रैंप है, ठीक है, रैंप इस बेटा जैसे कोई झुकाव वाला रास्ता बना होता है ना उसको बोलते हैं, ठीक है। जो रैंप होता है वो क्या करता है, वर्क करता है इंक्लिनेड प्लेन जैसा और हेल्प करता है pushing up the wheel chair, ठीक है, हेल्प करता है पुशिंग अप, पुश करने के लिए अप और डाउन की तरफ में व्हील चेयर को। Ladder, slide, road up a hill etcetera are some other example of inclined plane, ठीक है। लेडर हो गया, स्लाइड हो गया, रोड्स हो गया, एक ऐसे और up a hill, road up a hill, एक ऐसे एक एग्जांपल होते हैं बेटा इंक्लिनेड प्लेन्स के। It is easy to use to inclined plane, ठीक है। ये क्या होता है बेटा, इजी होते हैं यूज करने में एंड इंक्लिनेड प्लेन से। While moving a load to a higher place, ठीक है, जब लोड मूव करता है हायर प्लेस में, it is also easy to move a heavy load down the inclined plane, plane as less force is needed, ठीक है। It is also easy to move, ये और ज़्यादा आसान हो जाता है कब, अ हैवी लोड डाउन, ठीक है, जब हैवी लोड, बहुत ज़्यादा लोड डाउन की तरफ आता है, वो भी किसके, इंक्लिनेड प्लेन के हेल्प से, और वो भी लेस फोर्स की, बहुत ज़्यादा लेस फोर्स की जरूरत होती है, बस हल्का सा फोर्स लगाओ वो आराम से नीचे भागता हुआ चला आएगा, ठीक है। अब नेक्स्ट देखते हैं बेटा the pulley. A pulley is a simple machine use in the lift heavy load, ठीक है। जो पुली होता है वो सिंपल मशीन होता है जिसका यूज कहाँ किया जाता है बेटा, हैवी लोड को उठाने में। A pulley is a wheel with a groove in it, ठीक है। जो पुली होता है, a pulley is a wheel, ठीक है, जो पुली होता है वो एक चक्का होता है with a groove in it, जिसमें एक ग्रूव किया होता है, ठीक है। Rope is passed over this groups, और जो एक रोप होता है, एक रस्सी होती है, उसमें क्या किया जाता है बेटा, पास्ट ओवर द ग्रुप, उसमें पास्ट कर जाता है उसकी ग्रुप, ग्रुप मीन्स बेटे जैसे ये बन जाता है, ठीक है ना, उसमें एक गड्ढा खिंचाव जैसा बना होता है, ठीक है, जिसमें से रस्सी आसानी से आ सके। पुली आप लोग देखे हो ना, तो उसे जो ग्रुप मीन्स ये जो बीच का स्पेस होता है, ठीक है, जो अंदर हल्के से धंसा हुआ होता है, उसको क्या बोलते हैं, ग्रुप्स। ओके, Ropes or chains pulled across a pulley help to lift load by changing the direction of force apply. ठीक है, रोप कोई रस्सी हो गया, चैन्स हो गया, वो क्या करते हैं बेटा, पुल्स अक्रॉस अ पुली, जब उसको पुल्ड किया जाता है, खींचा जाता है अक्रॉस द पुली, तो क्या करता है, हेल्प करता है क्या करने में बेटा, लिफ्ट करने में, ठीक है, उठाने में लोड को, by the changing the direction of the rope force apply. ठीक है, किस दिशा में, जिस दिशा में फोर्स को अप्लाई हुआ है उसको चेंजिंग करके उसके डायरेक्शन को। Lifting a bucket full of water from the well simply by pulling the rope is difficult job. ठीक है, lifting a bucket full of water, ठीक है, लिफ्टिंग अ बकेट, किसी बाल्टी को निकालना कहाँ से बेटा, वेल, किसी कुआँ से, फुल किससे हो, फुल ऑफ वाटर। जब आप किसी कुएँ से एक बकेट को निकालो, वो भी फुल ऑफ वाटर, बाई, वो भी simply by pulling the rope. कब, एक जब रोप से ही सिर्फ निकालना होगा क्या होगा, डिफिकल्ट होगा, बट आप क्या करोगे उसमें यूज कर लेते हो। If we use a pulley for a drawing water from a well, it makes the job very easy to as the pulley rotate around the rod lifted as to a support. Okay, but आप उसमें क्या करते हो, यदि if you use pulley for draw water from a well, यदि आप उसमें यूज कर लेते हो पुली का वाटर निकालने के लिए कुएँ से, तब क्या होगा, it makes the job very easy. ये क्या करेगा बेटा, उस वर्क को बहुत आसान बना देगा, क्योंकि क्या होगा, जो पुली होगा वो रोटेट करेगा किसके बेटा, रोटेट करेगा अराउंड, जिसके द्वारा फिक्स होता हो क्या होगा, उसमें पुली रोटेट करेगा अराउंड the rod और लिफ्ट करेगा और सपोर्ट भी करेगा। ठीक है, बहुत आसानी से निकल जाएगा। A rope is passed over a pulley and load is attach to the it one end. ठीक है, क्या करता है, a rope is passed over the pulley, जो रोप होता है, रस्सी होता है, उसको पॉस, पॉस किया जाता है पुली से। ठीक है, और जो सेकेंड उसका जो लोड होता है उसको अटैच किया गया होता है इसके वन एंड से। Force I force is apply downward which is comparatively, comparatively convex to S. ठीक है, फोर्स आई फोर्स उसमें अप्लाइड किया जाता है डाउनवर्ड नीचे की तरफ से। ठीक है, which is comparatively convenient to S. ठीक है, जो बकेट नीचे के साइड में उसको फोर्स लगाता रहता है, उसी के ठीक अपोजिट साइड में क्या करेगा, फोर्स अप्लाई कर लेना होगा। A pulley is also use to raise the hoist flag. ठीक है, जो क्या करता है बेटा, एक जो पुली होता है वो भी यूज किया जाता है किसमें, राइज इन होस्ट फ्लैग, ठीक है, राइज करने में और फ्लैग को होस्टिंग में, और टू ड्रॉ कार्टून्स, ठीक है। There are two types of pulley, ठीक है, टू टाइप्स ऑफ पुली होते हैं, first fixed pulley and second movable pulley, ठीक है, फिक्स्ड पुली और मूवेबल पुली, पुली। और इसमें हम लोग क्या देखेंगे बेटा, पहले fixed pulley. In a fixed pulley, fixed pulley में क्या होता है, the axle of the pulley is fixed to a support such as a hook और a wall, only the wheel turn here, ठीक है। जब फिक्स, फिक्स्ड पुली की बात करते हैं, जो एक्सेल होता है उसका क्या होता है बेटा, axle of the pulley, pulley का जो एक्सेल होता है वो फिक्स्ड हो, फिक्स्ड कर दिया जाता है सपोर्ट के लिए, सच एज हुक्स और वॉल के द्वारा, ठीक है, किसी भी हुक्स के द्वारा और किसी भी वॉल में। Only the wheel turn, turn here, यहाँ पे क्या होगा, सिर्फ उसकी जो चक्के होगी, पहिया होगी, वही टर्न करेगी। The pulley does not move, जो पुली होती है वो पुली नहीं मूव करती है। When the rod is pulled, ठीक है, सॉरी, जब लोड is pulled, जब लोड को खींचा जाता है। For example fixed pulley is use when water is drawn from a well, ठीक है। For examples fixed pulley is use, fixed pulley का यूज किया जाता है कहाँ पे, when water is drain from a well, ठीक है, जब आप किसी कुएँ से पानी निकालते हो तो वहाँ पे फिक्स्ड, फिक्स्ड पुली का यूज किया जाता है। मूवेबल पुली अब देखते हैं हम लोग। In a movable pulley the pulley moves because the axle is not fixed to any kind of support, ठीक है। मूवेबल पुली में क्या हो गया बेटा, पुली टोटल पुली मूव करती है, क्योंकि इसका जो एक्सेल होता है वो किसी भी प्रकार के सपोर्ट से फिक्स नहीं होता है। The load is directly attach to the pulley, जो लोड होता है डायरेक्टली अटैच होता है किसे बेटा, पुली से। So lesser force has to be exerted to lift load as a compare to a fixed pulley. तो क्या होगा बेटा, जब इसकी पुली, पुली, पुली मूव करती हैं तो क्या होगा, जो इसके लोड होगा वो डायरेक्टली अटैच होता है किससे, पुली से, जिसके वजह से बहुत कम फोर्स लगाना पड़ता है किसी भी लोड को उठाने में। कंपेयर, कंपेयर में किसमें यदि कंपेयर करोगे फिक्स्ड पुली से तो। Sometime, sometime movable pulley are use to combination with fixed pulley, ठीक है। कुछ टाइम जो मूवेबल पुली होता है वो बनी होती है बेटा किसका यूज करके, combination of fixed pulley, fixed pulley के कॉम्बिनेशन करके। Many movable pulleys can also be use together, ठीक है, बहुत मेनी मूवेबल पुली, ठीक है, बहुत मेनी मूवेबल पुली, कई सारे मूवेबल पुली Can also be use together, ठीक है। मूवेबल पुली, एक से ज़्यादा मूवेबल पुली यूज किए जा, किए जा सकते हैं एक साथ। The greater the number of pulleys the smaller the force is required, ठीक है। जितने ज़्यादा नंबर ऑफ पुलीज होगी उतने ही कम फोर्स की रिक्वायर्ड होगी। Movable pulley is a generally use in cranes to lift heavy weight, ठीक है। जो मूवेबल पुली होता है वो जनरली यूज किया जाता है कहाँ बेटा, क्रेन में। तो क्या करने में, लिफ्ट हैवी वेट, बहुत ज़्यादा वेट को उठाने में। The wheel and axle, next क्या है बेटा, the wheel and axle. A wheel and axle is a simple machine in when which is wheel turn on the axle और smaller. The wheel and axle is a simple machine. जो व्हील और एक्सल होते हैं वो सिंपल मशीन होते हैं। इन इन विच इनमें इनमें a wheel turn on, on the axle, जो इनमें क्या होता है बेटा, जो व्हील होता है वो टर्न करता है, मूव करता है किस पे, एक्सल पे, ठीक है, और स्मॉल रॉड पे। These are fixed to the fixed so that they move together. नहीं, ये क्या होते हैं बेटा, फिक्स्ड होते हैं, इसलिए क्या करते हैं, दोनों एक साथ मूव करते हैं। If we turn the wheel, जब आप व्हील को टर्न करोगे द एक्सल आल्सो टर्न, ठीक है, तो जो एक्सल होगा वो साथ में टर्न होगा। The distance around the wheels is greater than the distance around the axles. जो डिस्टेंस होता है किसका बेटा, व्हील का, वो ग्रेटर होता है किससे बेटा, ज़्यादा होता है डिस्टेंस अराउंड द एक्सल, जो एक्सल का डिस्टेंस होता है उससे। Less force is needed to turn the wheel turn turn wheel than to turn the axle. Lesser force needed, ठीक है, बहुत कम फोर्स की आवश्यकता होती है टू टर्न द व्हील, ठीक है, पहिए को घुमाने के लिए जब आप टर्न करोगे क्या, एक्सल को। It makes the work easier, ठीक है, क्या करता है बेटा, अब इस ये वर्क को बहुत ईजी बना देता है। ए सेविंग मशीन और grinding machine and egg beater, wheel of a car, a spinning top, bicycle wheels and screwdriver are सब एग्जांपल ऑफ व्हील एंड एक्सल्स, ठीक है। सेविंग मशीन हो गया, ग्राइंडिंग मशीन हो गया, एक बीटर हो गया, व्हील ऑफ कार हो गया, स्पिनिंग टॉप हो गया और बाइसिकल व्हील्स हो गया, स्क्रू ड्राइवर हो गया। कुछ एग्जांपल्स होते हैं किसके बेटा, व्हील एंड एक्सल्स के। ओके, अब देखते हैं बेटा स्क्रू, ठीक है, स्क्रू देखते हैं। A screw is a simple machine use in the hold things tightly together. जो स्क्रू होता है वो एक सिंपल मशीन होता है जहाँ पे इसका यूज कहाँ पे होता है बेटा, किसी भी सामान को टाइटली होल्ड करने में, ठीक है। A screw looks like a nail with grooves cut in it, ठीक है, जो स्क्रू होता है वो कैसा दिखता है बेटा? लुक्स लाइक अ नील, कैसा? नील जैसा, ठीक है, किसी कॉटी जैसा दिखता है, जिसमें क्या होता है, ग्रोव्स होते हैं बेटा, ठीक है। ये देखो, ये बीच में जो स्पेस होता है ना, इसी को बोलते हैं ग्रिप्स, ठीक है, ग्रुप्स, जिसको हम लोग आम भाषा में बोलते हैं चूड़ी, कि बोल्ट का चूड़ी खत्म हो गया, ठीक है, तो वहीं क्या होता है, ग्रुप्स होता है। Actually screw is inclined plane, ठीक है। एक्चुअली में जो स्क्रू क्या होता है बेटा, वो इंक्लाइंड प्लेन होता है। It has winding end called threads, ठीक है। इनमें जो विंडिंग एड्स होता है, ठीक है, जो नुकीलेदार इसके एड्स होते हैं उनको क्या बोलते हैं बेटा, threads. Carpenter prefer screw to nails because they hold things together through a long longer distance with a better grip. Okay, जो कारपेंटर होता है वो प्रीफर करता है स्क्रू को नेल्स के जैसे because they hold things together, क्योंकि एक किसी भी चीज को एक साथ बहुत, they hold things together through a longer distance, ठीक है, बहुत ज़्यादा टाइम तक ये किसी भी चीज़ को पकड़ के रख सकता है, ठीक है, वो भी बेटर ग्रिप, बहुत ज़्यादा अच्छे से। Bigger screw is called screw jack, ठीक है, जो बिगर स्क्रू होता है उसको क्या बोलते हैं बेटा, screw jack. That are use to lift car in other heavy object, जिसका यूज कहाँ पे किया जाता है बेटा, लिफ्ट उठाने में, किसको, कार्स और कोई हैवी ऑब्जेक्ट हो गया उसको। Screw are also used in revolving stools, chairs and storage. जो स्क्रू होता है उसका भी यूज किया जाता है किसमें, रिवॉल्विंग स्टूल्स, रिवॉल्विंग स्टूल्स में और चेयर और स्टूल्स में। ओके, अब नेक्स्ट और लास्ट देखते हैं बेटा the wedge. Wedge consist of two inclined plane joined together to a form of soft cutting surface. जो वेज जो होता है वो क्या करता है बेटा, कंसिस्ट होता है, बना होता है किससे, टू इंक्लाइंड प्लेन, दो इंक्लाइंड प्लेन्स को ज्वाइन करके together and form of sharp cutting surface, और इसके बनाया जाता है शार्प कटिंग सरफेस में। It shape is just like V, इसका जो शेप होता है वो just like a V, V जैसा होता है। It is broad at one end and narrow at the other end, ठीक है। ये क्या कैसा होता है, इसको बनाया जाता है, मतलब ये कैसा होता है, एक तो एक सिरे पे कैसा होता है ब्रॉड चौड़ा होता है, और दूसरे पे क्या होता है नैरो बना होता है। Blade, knife, axe, chisel and nail are the some example of wedge, ठीक है। ब्लेड हो गया, नाइफ हो गया, एक्स हो गया और चिसल हो गया और नेल हो गया, कुछ एग्जाम्पल होते हैं किसके बेटा, वेज के। ओके, तो हम लोग का चैप्टर कंप्लीट होता है, फिर मिलते हैं बेटा नेक्स्ट चैप्टर में नेक्स्ट वीडियो के साथ। Okay, thank you.